tahirgora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं हलीमा सादिया आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं tahirgora के साथ बातचीत करूँगी कनाडा भारत रिश्तों में जारी तनाव के हवाले से, कनाडा की पार्लियामेंट में एक नाज़ी को खिराज तहसीन के हवाले से और पाकिस्तान की ताज़ा सियासी और माशी सूरत हाल के हवाले से। एक हफ्ता पहले प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने Canadian Parliament के अंदर भारत को हरदीप सिंह निज्जर का दोषी करार दे दिया। आ, एक हफ्ता बाद अब सूरत हाल आप कैसे देखते हैं?
देखिए, ब्रिटिश कोलंबिया में सिख सेपरेटिस्ट लीडर हरदीप सिंह निज्जर के कत्ल के पीछे हमारे Canadian प्राइम मिनिस्टर ने पार्लियामेंट के अंदर कहा कि इसके पीछे भारत का हाथ है और वो उस पर बड़ा स्ट्रांगली बिलीव करते हैं। अगरचे उन्होंने शब्द बरते के credible allegations of possible link, और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो हमारी कैनेडियन लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं वो परसुएट कर रही हैं इन्वेस्टिगेशन। तो ये सारी लैंग्वेज अपनी जगह पे बड़ी इंटरेस्टिंग है। हमने पिछले हफ्ते भी बात की और भारत ने साफ इनकार किया। भारत ने कहा आप हमें प्रूफ दें। अब जो एक हफ्ते बाद हम सूरत हाल देखते हैं तो कुछ यूँ है कि जैसे प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो थोड़े से पीछे जा रहे हैं। उन्होंने बीच में लास्ट थर्सडे को कहा कि मैं भारत की ग्रोइंग इम्पोर्टेंस को समझता हूँ और मैं भारत को प्रवोक भी नहीं करना चाहता, इंस्टिगेट भी नहीं करना चाहता। लेकिन भारत में इसको बहुत शदीद तरीके से देखा जा रहा है। भारत ने कैनेडियंस के वीज़ास भी बंद कर दिए। इसलिए भारत का ये कहना है कि भाई आपने ये बॉम्बशेल किया, हमने तो नहीं ये बॉम्बशेल किया, आपने बगैर सबूतों के ये सारा एलिगेशन लगाया। और फिर बीच में हमने एक हफ्ता के दौरान देखा कि कुछ यूएस सोर्सेज ने कहा कि हमने कनाडा को ये इंफॉर्मेशन दी थी। तो अब सिचुएशन ये है कि दो सीन है, तीन सीन है। एक तो कनाडा का सीन है, एक भारत का सीन है और एक इंटरनेशनल सीन है। तो कनाडा के सीन में जो भारतीय नजाद लोग हैं, जो भारतीय ओरिजिन के लोग हैं, वो ऑलमोस्ट कोई टू मिलियन के करीब बसते हैं। वो इस सारे वाक़े से खुश नहीं हैं। वो ये समझते हैं कि भाई अगर प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो को ये बात करना थी तो या तो पूरे सबूतों के साथ करते, और फिर भी वो ये समझते हैं इवन पूरे सबूत भी होते तो वो भारत की सरकार के साथ बैक डोर डिप्लोमेसी में बात करते, ऑफिसर टू ऑफिसर राब्ते होते। ये क्या हुआ कि प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने ये बात कह दी।
अच्छा प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो को कनाडा में जहाँ पे अपनी भारतीय कम्युनिटी का क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ रहा है, वो इंडो कैनेडियन जो ख़ुद को इंडो कैनेडियन नहीं कहते हैं, वो तो बहुत थोड़ी परसेंटेज में है जो ख़ुद को खालिस्तानी कहते हैं। लेकिन जो मेजोरिटी इंडो कैनेडियंस हैं, वो प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो की इस बात को पसंद नहीं कर रहे। वो उसमें प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो की जो इंटरनल पॉलिटिक्स है, उसको कहते हैं जी ये कारण है जिसकी वजह से उन्होंने बात की। ये तो है इंडो कैनेडियंस का जो रिएक्शन है। उसके बाद जो एट लार्ज जब हम कैनेडियंस का रिएक्शन देखते हैं तो फ्रेंकली कैनेडियंस भी इस बात को बहुत अप्रिशिएट नहीं कर रहे, क्योंकि ट्रूडो साहब ने अभी तक कोई भी कंक्रीट मालूमात नहीं दी, एक हफ्ता हो गया और लोगों को लगता है कि शायद ये एक लंबे अरसे तक कंक्रीट इंफॉर्मेशन नहीं दे सकेंगे। इन्होंने अपनी वोट पॉलिटिक्स के लिए या अपने इर्द गिर्द के जो आ, कुछ एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स हैं उनके बहकावे में आके कोई ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा बयान दे दिया। तो ये तो है कनाडा का अंदर का सीन। प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो की अपनी पॉपुलैरिटी का ग्राफ भी नीचे गया हुआ है, तो काफ़ी मुश्किलात में हैं प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो। उधर भारत में ना सिर्फ प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो का बहुत बुरा इमेज बना, वो पहले भी कोई अच्छा नहीं था, अब तो खैर अल्टीमेटली बुरा बना, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने भारत को एक विलन के तौर पर पोर्ट्रेट करने की कोशिश की, क्योंकि भारत के हवाले से मैं नहीं समझता, मुझे नहीं याद पड़ता कि गुज़श्ता छिहत्तर वर्षों में कोई इस तरह का इंटरनेशनल इल्ज़ाम लगा। पाकिस्तान की तरफ से भारत पे लगते हैं, भारत की तरफ से पाकिस्तान पे लगते हैं, वो तो इतनी खौफनाक राइवलरी है दोनों कंट्रीज़ को, पीपल कैन अंडरस्टैंड इट. लेकिन किसी और इंटरनेशनल स्टेक होल्डर की तरफ से कभी ऐसा बयान नहीं लगा। इवन चाइना की तरफ से भी कभी ऐसी बात सामने नहीं आई कि भारत ने कोई चाइना के अंदर मेडलिंग की हो। तो इस सारी सूरत हाल में भारत के अंदर ये प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो के बारे में बहुत बुरा इमेज बना और कनाडा के बारे में भी बुरा इमेज बना, बहुत बुरा इमेज बना। और इंटरनेशनल सीन पे अब ये है कि लोग ये तवक्को कर रहे थे कि क्या इंटरनेशनल स्टेक होल्डर जैसे अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है, जापान है, यूरोपियन यूनियन है, इस तरह के ममालिक भारत का साथ देंगे या कनाडा का साथ देंगे। तो ये मैं नहीं समझता कि ये कोई क्रिकेट मैच है या कोई फुटबॉल मैच है, ये बहुत सीरियस इशू है। अब इशू ये है कि जो वेस्टर्न वर्ल्ड है वो प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो को कंडेम भी नहीं कर सकती और खुल के सपोर्ट भी नहीं कर सकती। अगरचे सोर्सेज ये बताते हैं कि ये अमेरिकन इंटेलिजेंस का ज़्यादा हिस्सा था जो कच्ची पक्की मालूमात प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो को मिली है। मैं तो इस स्टेज पे यही कहूँगा कि ये कच्ची पक्की मालूमात है, क्योंकि अब अमेरिकन्स भी मतलब अफोर्ड नहीं करते, ना भारत के साथ मैस करना, ना कनाडा के साथ खाम खा कहीं कोई बयानबाजी करना। तो इसलिए अमेरिकन भी एहतियात से चल रहे हैं। फिर ऑस्ट्रेलियन भी इवन वो ना सिर्फ एहतियात से चल रहे हैं बल्कि वो उन्होंने कहा है ज़रूर कि जी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। वो तो ख़ुद हर कोई कहेगा, हम भी कहेंगे कि इन्वेस्टिगेशन ठीक से होनी चाहिए, लेकिन वो कनाडा का साथ नहीं दे रहे। यूरोपियन यूनियन ने भी कोई ऐसी बयानबाजी नहीं की, फ्रांस की तरफ से भी नहीं आई बात, यूके की तरफ से भी नहीं आई। तो इंटरनेशनली भी हमने एक हफ्ते के दौरान देखा कि कोई ऐसा सीन नहीं बना कि जिसमें कनाडा का साथ दिया हो और भारत की मजम्मत की हो, या किसी ने भारत का साथ किया हो दिया हो कनाडा की मजम्मत की हो। तो ये एक जो है सिचुएशन ये बन गई। प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने बम शेल रेवोल्यूशन की थी, वो बम शेल कम थी, बम ज़्यादा था जो उन्होंने ब्लास्ट किया। अब उस बम के बाद जो टुकड़े रह जाते हैं बम ब्लास्ट के बाद, वो अब बिखरे पड़े हुए हैं। ये बात विकास स्वरूप साहब ने की, जो राइटर भी हैं, कनाडा में भारत के एम्बेसडर भी रह चुके हैं।
कॉन्सिक्वेंसेस ऑब्वियसली हर चीज़ के कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं और वो कॉन्सिक्वेंसेस बहुत देर पा होते हैं।
जी बिल्कुल आपने ठीक कहा। वो अब कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं ये वो आने वाले दिनों, महीनों, सालों में जारी रहेंगे। क्योंकि ये बात तय है, मैं पर्सनली ये समझता हूँ एज अ कमेंटेटर कि प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो जिस लेवल पे गए कि पार्लियामेंट के अंदर जाके उन्होंने इस तरह की बात की, सब पार्टियों को बिठा के, और उसके बाद वो आज तक एक हफ़्ता गुजर गया है, एक हफ्ते से ज़्यादा हो गया, आज तक कोई ऐसी कंक्रीट बात नहीं सामने आ सकी। अब यूँ लग रहा है कि प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो और कैनेडियन मीडिया ज़रा रिट्रीव कर रहा है, क्योंकि हर कहानी की, हर स्टोरी की मीडिया में एक एक लाइफ होती है, वो बहुत स्ट्रेच नहीं करती जब तक कोई नई डेवलपमेंट उस स्टोरी में ना हो।
हर स्टोरी का एक एंड होता है और फिर बिगनिंग होते
एंड ना भी हो, वो स्टोरी फिर से जागती है जब अगर नए हकाइक सामने आए। तो आप देखते हैं कि नए हकाइक किस तरह सामने आते हैं।
भारत में कनाडा के हवाले से बहुत तशवीश पाई जाती है और भारतीय कैनेडियन यहाँ बसते भी हैं और उनमें भी शदीद तशवीश की हालत है। आप इस Situation को कैसे देखते हैं?
बिल्कुल ये तशवीश बहुत है। अब भारत में अगर हम भारत का मीडिया देखें तो यही बताया जाता है जी कि कनाडा जो है सेफ़ कंट्री नहीं है। भारत ने भी ट्रैवल एडवाइजरी दे दी और कहा जी कि कनाडा सेफ़ नहीं है। जो जो भारतीय ओरिजिन के लोग कनाडा में बसते हैं उनको भी बताया गया, ख़ासतौर पर स्टूडेंट्स को, कि भाई आप एहतियात करें, यहाँ पे आ, कुछ भी हो सकता है, एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स हैं, वो हैं भी। लेकिन अगर हम ब्रॉडर कनाडा देखें, देखिए ये जो एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स हैं ये आपको और हमें कोई ब्रैम्पटन, मिसिसागा में थोड़े ज़्यादा नज़र आएंगे, सरी ब्रिटिश कोलंबिया में नज़र आएंगे, कुछ और छोटी छोटी पॉकेट्स हैं एडमंटन, कुछ और छोटी छोटी पॉकेट्स हैं कंट्री के नज़र आएंगे। मगर कनाडा बहुत बड़ा देश है और बहुत डाइवर्सिफाइड है। और उसमें मतलब यही जो मैंने एरियाज़ कहे हैं, उन्नीस बीस के फ़र्क के साथ यहाँ पे कुछ थोड़ी बहुत सेंसिटिविटीज़ हैं, या आप गाड़ी चलाएँ या वहाँ रेस्टोरेंटों में जाएँ, जहाँ हम भी, मैं और आप भी जाते हैं, चूँकि हम भी इस इलाके को पसंद करते हैं, हमारी अपनी कम्युनिटी का इलाका है, हम पंजाबी हैं, बड़े फ़ख्रिया पंजाबी हैं। तो पंजाबी चाहे सिख हो, हिंदू हो, क्रिश्चियन हो, मुसलमान हो, तो पंजाबी तो पंजाबी है और पंजाबी पंजाबियों के साथ बैठ के खुश होते हैं, अच्छी बात है, अच्छा लगता है। तो वो इवन इन इन सेंसिटिव इलाकों में भी कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है जिस तरह भारत में तशवीश पाई जाती है। मतलब ठीक है, कुछ अनफॉर्चुनेटली पास में, रीसेंट पास में कुछ इंसिडेंसेस हुए जो नहीं होने चाहिए थे, मगर वो हुए। और उसका एक कारण ये है कि जो हमारा कैनेडियन पॉलिटिकल मंजरनामा है, जो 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 सीन है, पॉलिटिकल सीन है, वो बड़ा इमेच्योर है। जो कैनेडियन पॉलिटिशियंस हैं वो अनफॉर्चुनेटली अक्रॉस द पार्टीज बहुत ही इमेच्योर हैं। वो मतलब जैसे ये खालिस्तानी एलिमेंट है, उनका ये ख्याल होता है कि शायद जितने सिख सरदार बहन भाई हैं वो सब खालिस्तानी हैं। अच्छा, उनके उनके पास नॉलेज ही नहीं है। मैं ये कहता हूँ कि खालिस्तानी अगर पीसफुली अपने पॉइंट ऑफ व्यू को बयान करें तो उनका हक है, मगर जिस तरह हमने देखा अभी कल ही शायद हुआ है, एक हफ्ते बाद कि प्राइम मिनिस्टर मोदी के जो उनके मुजस्मे को या जो एक बनाया पुतला सा, मुजस्मा तो नहीं कहना चाहिए, पुतला जो बनाया, हाँ जी जी पुतला, उसको उन्होंने जूते वूते मारे।
कट आउट जो होता है ना उसका पेपर कट आउट, हाँ।
तो ये मतलब क्या, इससे क्या हासिल होगा? इससे प्राइम मिनिस्टर मोदी को अपने अपनी जो है पॉलिटिकल ग्राउंड यानी भारत के अंदर, वो उससे कोई फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, वो बल्कि और उनके मुखालफीन भी प्राइम मिनिस्टर मोदी के साथ जुट जाएंगे। यहाँ पे जो वो ये हरकतें करते हैं, इससे क्या फ़ायदा होगा? अच्छा, ये पीसफुल है, अपेरेंटली ये पीसफुल है, मतलब वो, लेकिन इससे बढ़ के वो कोई कहता है जी कि कैनेडियन कनाडा से हिंदुओं को निकल जाना चाहिए, वो ये तो पीसफुल बात नहीं है, ये तो हेटफुल है, ये तो इंसाइटमेंट है, ये तो थ्रेट्स हैं। इस लेवल पे भी होता है, मंदिरों के बाहर जाके अटैक कर दिए जाते हैं। तो ये तो मतलब अगर खालिस्तानी आइडियोलॉजी के नाम पे ये कुछ हो रहा है तो फिर तो ये बहुत तशवीशनाक बात है, और ये हो रहा है, ये एक रियलिटी है। तो मैं ये समझता हूँ कि सिचुएशन काफ़ी टेंस है और ये आने वाले दिनों में मुझे नहीं लगता माइल्ड होगी। इस पे जो आपने तशवीश की बात की तो भारत में भी तशवीश पाई जाती है, और जो हमारा इंडो कैनेडियन जो यहाँ पे तबका है, इंक्लूडिंग हमारे पंजाबी सिख बहन भाइयों की अक्सरियत के, वो भी बेचारे परेशान हैं कि भाई ये हम तो ये नहीं है जिस तरह हमको पोर्ट्रेट किया जा रहा है। तो कैनेडियन पॉलिटिशियंस ने अपनी इमेच्योर हरकतों हरकतों की वजह से इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर बहुत सारे मिनिस्टर बहुत सारे इवन अपोजिशन पार्टीज़ के एम वो समझते ही नहीं हैं इन बातों को। तो फिर क्यों आप, यानी मेरा कैनेडियन पॉलिटिशियन से सवाल है कि क्यों फिर आप हम कैनेडियंस को रिप्रेजेंट करते हैं हाउस ऑफ कॉमन में Canadian Parliament में, जब आप मसाइल को समझते ही नहीं हैं? तो ये जो तशवीश दोनों तरफ पाई जा रही है, इसके ज़्यादा ज़िम्मेदार कैनेडियन ज़्यादा क्या हंड्रेड परसेंट यही ज़िम्मेदार है।
चलिए, कनाडा की पार्लियामेंट में एक और बम फूटा या बम शेल हुआ, जब यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की आमद के मौका पर पार्लियामेंट के स्पीकर ने एक नाज़ी को ऑनर दिलवाया। आप इस मैस को कैसे देखते हैं?
यानी आप देख लीजिए, मैं अभी जो बात कर रहा हूँ Canadian पार्लियामेंटेरियंस की, अब उनके लेवल को ज़रा देख लीजिए। और ये कुछ किसी छोटे मोटे आम एमपी ने काम नहीं किया, ये जो हाउस ऑफ कॉमन के स्पीकर साहब हैं, जो उन जिन्होंने आज रेजिग्नेशन बहरहाल दे दिया प्रेशर के बाद, अपॉलोजी भी उन्होंने की, यानी ये उन्होंने काम किया। यानी उनको पता ही नहीं था कि जिस आदमी को वो व्लादिमीर
लेविंस्की
लेविंस्की जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट है, जो पहली बार कनाडा आए हैं, कनाडा की पार्लियामेंट के अंदर गए अभी रिसेंटली, और वहाँ पर उन्होंने एक 98 इयर्स ओल्ड मैन को जो जो नाजियों के साथ लड़े थे सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, उसको हीरो के तौर पर पेश किया। यानी इससे आप अंदाज़ा कीजिए, जो मैं भी बात कह रहा था कि हमारे कैनेडियन पॉलिटिशियन कितने नाइव हैं। जब मैं कैनेडियन पॉलिटिशियंस की बात करता हूँ साउथ एशियन कॉन्टेक्स्ट में, तो लोग ये समझते हैं कि शायद जो साउथ एशियन ओरिजिन के जो एमपीज़ हैं वो भी अपने वेस्टेड इंटरेस्ट पे चलते हैं, वो भी काफ़ी इमेच्योर हैं, मगर जो white main stream Caucasian politicians हैं, ये उनका हाल है। यानी ये स्पीकर साहब का हाल है। यानी एम्बेरसमेंट।
क्योंकि उनकी स्टेटमेंट में उन्होंने कहा कि मुझे तो पता ही नहीं था, मुझे पता ही नहीं चला।
हाँ नहीं तो फिर फिर इसका मतलब ये है कि कोई कोई रिसर्च है ही नहीं, ये काहे को हमें रिप्रेजेंट करते हैं। यानी इतनी शर्मनाक बात कि एक दूसरे देश का प्रेसिडेंट आया हुआ है और वो वैसे भी वो दो दूसरा देश ऐसा है जो इस वक्त वार टोर्न कंट्री है और बड़े मसाइल हैं, खुद वो कंट्रोवर्शियल हस्ती हैं जो जो प्रेसिडेंट आए हुए हैं, लेकिन बहरहाल कनाडा उनको फुल सपोर्ट कर रहा है। और मैं ये समझता हूँ कि रूस ने ज़्यादती की थी हमला करके, वो एक अलग बहस है, लेकिन बहरहाल इतने बड़े ओकेजन पे कि भाई दुनिया की आंखें यूक्रेन पे गड़ी हुई हैं, पूरी दुनिया अफेक्ट हो रही है रूस के अटैक के बाद जो ये तनाज़ा खड़ा हुआ, और उसके सदर यहाँ आए हुए हैं और उनके पार्लियामेंट में मौजूद होने पर उनको वो जो एक वेटरन को बुलाया गया जो बहरहाल नाजी निकले, वो वो पता ही नहीं है इन, इन एमपी। अच्छा, सिर्फ ये एमपी का मसला नहीं है, जो हमारी पार्लियामेंट का स्टाफ है, जो सिक्योरिटी के लोग हैं, क्या उनके पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है?
यानी ये जो हमारा टॉप ब्रास है पॉलिटिशियंस का और फिर इनके साथ जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने वाले इदारे हैं, क्या है इनके पास इंफॉर्मेशन?
लैक ऑफ कॉम्पिटेंसी हो गई है मुझे लगता है, क्योंकि इतनी डिटेल में अगर नहीं गए और आप ले आए हैं और लाने के बाद आपको पता चल रहा है तो ये तो बहुत बड़ा जोक लगता है, पॉलिटिकल जोक की तरह है।
ठीक है ना? या, या मतलब यानी पता ही नहीं है इनको, जिन्होंने इनको इन्फॉर्मेशन दी, जो हमारे इंफॉर्मेशन के इदारे होते हैं, इंटेलिजेंस एजेंसियाँ होती हैं, वो एक वेटिंग होती है ना कि भाई कौन पार्लियामेंट के अंदर जा रहा है और उसको किस तरह हम खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। तो अब देखिए प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने एक तो वो जो बॉम्बशेल इंडिया के ख़िलाफ़ किया लास्ट मंडे को, उससे पूरी दुनिया में मतलब ये नहीं है कि कहीं कनाडा का मुकाम बना है, पूरी दुनिया में कनाडा ठट्ठे मजाक का बना है कि भाई ये क्या तरीका है कि कि, कि, कि प्रूफ ही नहीं है और ट्रूडो साहब कह रहे हैं अच्छा चलिए कच्चे पक्के प्रूफ हैं या प्रूफ तो नहीं मैं कहूँगा, कच्ची पक्की मालूमात हैं, खुद वो कह रहे हैं अपनी तकरीर में, मतलब credible allegations of potential links and all that kind of a thing.
क्वेश्चन मार्क, पॉलिटिकल क्वेश्चन मार्क।
और मतलब इस लेवल पे क्या पार्लियामेंट इस काम के लिए होती है कि आप अपने एलाई कंट्रीज के ख़िलाफ़ एक्शन ले रहे हो पार्लियामेंट के, यानी कोई दुश्मन कंट्री भी नहीं। अच्छा, जो दुश्मन कंट्री होते हैं, जो जिनके बारे में फर्मली पता होता है कि दुश्मन कंट्री हैं, उनके बारे में एक्शन नहीं लेते। यानी ये कमाल के पॉलिटिशियंस हैं सारे के सारे। अब ये आप नाजी वाला वाक़या देख लीजिए, और मतलब इन सब की कॉम्पिटेंसी में जो कमियां हैं, इतनी शदीद कमियां हैं, वो कनाडा की अब वो डेमोक्रेसी पर भी क्वेश्चन मार्क है, इनकी अहलियत पर भी क्वेश्चन मार्क है, और ये हमारे देश पर भी एक तरह से क्वेश्चन मार्क है। बहुत ही दुख की ये बात है।
चलिए, बात यूक्रेन के सदर की कनाडा पर आमद से हो रही है, तो यूक्रेन की रूस की यूक्रेन पर मुसल्लत करदा जंग और उसके नतीजे में ना ख़त्म होने वाला क्राइसिस, आप इसको बैनुल अक़वामी तनाज़ुर में कैसे देखते हैं, इस पर तबसरा कीजिए।
देखिए, ये जंग अब डेढ़ साल से ज़्यादा इसको अरसा हो गया है और रूस की बिल्कुल मुसल्लत करदा जंग है ये, इसमें कोई शक वाली बात नहीं। मगर जो सरकमस्टांसेस बने उसमें रूस का भी काफ़ी हिस्सा है और बदकिस्मती से वेस्टर्न वर्ल्ड का भी हिस्सा है। और मरे बेचारे कौन हैं? वो ज़्यादा यूक्रेनी मरे हैं, उनकी फ़ौज के लोग भी, उनकी अवाम के लोग भी, मिलियंस यूक्रेनियंस डिस्प्लेस हो गए हैं। अच्छा, उसमें फिर मैं जो अपना हमारा कैनेडियन मीडिया है, वेस्टर्न जो वर्ल्ड का मीडिया, वो उस पर यही बात कर रहा है जी कि ये डेमोक्रेसी के लिए है, सिर्फ सिर्फ यूक्रेन की बाउंड्रीज़ के लिए नहीं है, फ्रीडम के लिए है, ये सब कुछ वो कर रहे हैं।
अब मुझे बड़े दुख से कहना पड़ता है, पहले हम भी ऑनेस्टली कुछ 10-15 साल पहले ऐसा ही समझते थे कि ये बड़ा आइडियल किस्म का निज़ाम है, ये जो वेस्टर्न वर्ल्ड अमेरिका डेमोक्रेसी की जो बात करता है, मैं 20 25 30 साल की बात कर रहा हूँ, 10-12 भी नहीं, 10-12 सालों से तो बहुत हम पर भी वाज़ेह हो गया। 25-30 साल पहले जब हम भी नए नए 25 साल पहले कनाडा आए थे या आने से पहले ये समझते थे कि बड़ा ये दुनिया में वाकई डेमोक्रेसी चाहते हैं। हालांकि उस वक्त भी हमें एहसास था कि जिस तरह अफ़गानिस्तान में किया या जिस तरह मिडल ईस्ट में पपेट गवर्नमेंट्स उनकी आती थी, वेस्टर्न वर्ल्ड की इम्पोज की हुई, अफ्रीका में जाती थी, इवन पाकिस्तान में हमने देखा किस तरह ये डिक्टेटर्स को किया करते थे। लेकिन फिर भी हम सोचते थे कि चलिए अब ये हंड्रेड परसेंट आइडियल काम तो नहीं होते, कोई थोड़ा बहुत तो अच्छा काम कर ही रहे हैं। मैं ये नहीं कहता कि थोड़ा बहुत अच्छा काम हमारी जो वेस्टर्न हुकूमतें नहीं कर रही, कर रही हैं, बिलाशुबा कर रही हैं, लेकिन बहुत ही थोड़ा है। अब जो आपने ये जिक्र किया कि ये जो रूस की यूक्रेन पर जो मुसल्लत करदा वॉर है, तो उसमें हमने ये देखा कि इसमें जहाँ रूस की बहुत सारी खामियां थीं और हैं, वहाँ ये इन्होंने यूक्रेन को जिस तरह यूज़ किया अपने स्ट्रेटजिकल इंटरेस्ट के लिए, जिसको अब ये डेमोक्रेसी का नाम दे रहे हैं, फ्रीडम का नाम दे रहे हैं। मैं तो डेमोक्रेसी अब अब इस पर किताब भी शायद लिख रहा हूँ, शायद हो ही जाए मुकम्मल। वो ये है कि भाई ये शायद नहीं, किताब तो यकीनी लिख रहा हूँ, लेकिन शायद मुकम्मल हो जाए, कोशिश है कुछ ना कुछ उसका हो जाए, कि ये जो डेमोक्रेसी है, ये जो डेमोक्रेसी का है कि ड्रामेबाजी इंटरनेशनल लेवल पे, यानी इन उसके पीछे मोटिव्स कुछ और होते हैं इनके, इंटरनेशनल जब ये कर रहे होते हैं एक्टिविटीज़, और लेकिन ये हमने जी डेमोक्रेसी लानी।
शायद इसी वजह से ग्लोबली चैलेंज्ड है डेमोक्रेसी इस वक्त और हम इतने इतने पॉलिटिकल क्राइसिस में से गुजर हैं।
देखिए, डेमोक्रेसी का हुलिया ही बिगाड़ के रख दिया है। पहले तो हुलिया बिगाड़ा था उन उन देशों ने जिनको डेमोक्रेसी का पता ही नहीं था, और उनको डेमोक्रेसी का एक जो खिलौना था वो दे दिया वेस्टर्न वर्ल्ड ने कि भाई ये आपके सारे गुनाह धुल जाएंगे, आप इलेक्शन करा लिया करें। सिर्फ इलेक्शन के नाम पे ही डेमोक्रेसी नहीं, बाकी कभी भी बहुत सारी दुनिया के हिस्सों में डेमोक्रेसी आ ही नहीं सकी। अब हमारे इस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड में कनाडा हो, अमेरिका, मानते हैं कि डेमोक्रेसी के बहुत सारे अच्छे यहाँ पे अभी भी फ्रूट्स बाकी हैं, एलिमेंट्स भी हैं, फ्रूट्स भी बाकी हैं, मगर उसको जिस तरह पल्यूट किया जा रहा है, एक तो इंटरनेशनली जो मैंने अभी बात की कि इंटरेस्ट कुछ और होते हैं, मोटिव्स कुछ और होते हैं, और वो वहाँ पे डेमोक्रेसी का झुंझुना, जैसे अभी यूक्रेन की बात हो रही है।
एलिमेंट्स एलिमेंट्स हैं, वो तशवीशनाक।
हमारे अपने मुल्कों में मैंने अभी पार्लियामेंट में जो ये जो इंसिडेंसेस हुए, जिस तरह डेमोक्रेसी को टूल बना के अब ये पॉलिटिकल पार्टीज और पॉलिटिकल लीडर्स अपने आप को आगे पेश करते हैं, वो एक मजाक बन गई। यानी पार्लियामेंट जो किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री का सबसे अजीम इंस्टीट्यूशन होता है, उसके अंदर जो बैठे हुए लोग हैं वो कितने एजुकेटेड हैं? वो डिग्रियां लेने से, कोई पीएचडी कर लेने से एजुकेटेड नहीं होता बंदा। जो जो इश्यूज होते हैं उन इश्यूज को समझना, जिनको डील करना होता है इन पार्लियामेंटेरियंस ने, उन पार्लियामेंटेरियंस को उन इश्यूज का मोस्ट ऑफ द टाइम पता ही नहीं होता। तो ये सिचुएशन है। अब यही जो है इस दुनिया पे रूस की जो मुसल्लत करदा जंग है यूक्रेन पे, वो अब एक अजाब बना हुआ है। चाहे एनर्जी का क्राइसिस हो, चाहे फूड की सप्लाई का मसला हो या इन जनरल सप्लाई चेन की बात हो, वो एक गंभीर मसला बना हुआ है। और हज़ारों लोग, हज़ारों बेगुनाह शहरी मारे जा चुके हैं, हज़ारों फौजी दोनों तरफ, रूसियों की तरफ से भी इनकी तरफ से मारे जा चुके हैं। और अल्टीमेटली इस मसले ने भी हल मेज़ पे बैठ के होना, कोई भी जंग जो है ना वो अल्टीमेटली मेज़ पे ही ख़त्म होती है। तो फिर क्या ज़रूरत थी रूस को भी इस इस जंग को मुसल्लत करने की, और क्या ज़रूरत पड़ी हुई थी वेस्टर्न वर्ल्ड को इस जंग को इनवाइट करने की? ये ये सारी की सारी ट्रबल इन्होंने इनवाइट की है, उन्होंने इम्पोज की है। तो अभी भी इसका कुछ कोई फ्यूचर नहीं है।
और वर्ल्ड इज सो कनेक्टेड इस वक्त के हम एक दूसरे के ऊपर बहुत डिपेंडेंट हैं और किसी भी एक जगह का असर हर जगह पे है।
हाँ जी, राइट। बहुत सारे मैं यूरोपियन यूनियन के लीडर्स हैं, बहुत सारे यूरोपियन यूनियन के कंट्रीज़ के जो हेड ऑफ द स्टेट्स हैं, मैं उनको सुन चुका हूँ गुज़िश्ता डेढ़ साल में। जब भी यूक्रेन के मसला पे बात होती है, इंटरनेशनल जर्नलिस्ट उनसे पूछते हैं कि जी आप ये बताएं कि कब कब आप एंटिसिपेट करते हैं कि ये जंग ख़त्म होगी, तो वो जवाबन कहते हैं जब तक जमहूरियत की फ़तह ना हो, या जवाबन कहते हैं जब तक आ, हम रूस को डिफीट ना कर दें। मतलब are you okay, do you think कि रियली ये दोनों चीज़ें होंगी? मतलब रूस की इकॉनमी को इफेक्ट होगा क्या? मतलब रूस को आप डिफीट कर लेंगे? वो दुनिया का सबसे बड़ा लैंड का वो देश है, मतलब वो क्या होगा डिफीट? मतलब सेकंड वर्ल्ड वॉर में इन यूरोपियन ने नहीं देखा था कि कौन डिफीट। अब ठीक है, जर्मन अपेरेंटली डिफीट हुए थे, अपेरेंटली कितना नुकसान बाकी सबका भी हो गया था, मिलियंस एंड मिलियंस यूरोपियन बेचारे मारे गए जो आम मासूम लोग थे। तो मतलब इसमें जंग में कौन किसकी हार और किसकी जीत होती है अल्टीमेटली? तो ये एक तरह से इन्होंने थर्ड वर्ल्ड वॉर वाला सीन बना के रख दिया हुआ है, ठीक है ना जी, ठीक है।
World crisis actually we are all suffering with that.
बहुत सारी चीज़ें थी जो मैं समझता हूँ as a journalist, as an analyst, जो जो इस हद तक जाए बगैर हो सकती थी, लेकिन अब वो जा चुकी हैं। हाँ
Negotiations on the table Resolve the difficult issue.
हाँ तो वही होना अल्टीमेटली।
चलिए, पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म ने हाल ही में मसला कश्मीर को फिर से ताज़ा करने की कोशिश की। ओ आई सी के इजलास में भी इस पर बात की गई। टर्की के सदर ने भी यू एन ए में इसका तज़किरा किया। आप इस पर क्या तबसरा करेंगे?
देखिए तुर्की के सदर ने यूएनओ में इसका तज़किरा किया ओ आई सी के जलसे में भी इसकी बात हुई और जो पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म है मिस्टर काकड़, उन्होंने जो यू एन जी ए का इजलास था उसमें भी इस पर बात की। आई I understand ये मतलब इस तरह का मसला है कि पाकिस्तान इस पर बात तो करेगा ही। अगर पाकिस्तान इस पर बात ना करे, मूव ऑन हो, तो ये तो एक बड़ी लीडरशिप का काम है ना। वो वो बड़ी लीडरशिप अभी पाकिस्तान में आई नहीं, ना ही कहीं दूर दूर से नज़र आ रही है। तो पब्लिक कंजम्पशन के लिए भी और अपनी फ़ौज की लीडरशिप को खुश करने के लिए भी जो भी प्राइम मिनिस्टर होगा वो कश्मीर का वहाँ पे राग तो अलापेगा जी, मारेगा लौटेगा। लेकिन देखने वाली बात यह कि ग्राउंड रियलिटी क्या है। ग्राउंड रियलिटी ये है कि पाकिस्तान और भारत के बीच जो यूएई और अरब नेशंस की एक तरह से आर्बिट्रेशन जो डिप्लोमेटिक कोशिशों से जो सीज़ फायर हुई थी वो अभी चल रही है। बहुत अच्छी बात है, दोनों देशों के लिए अच्छी बात है। ठीक है, वो बोलते नहीं एक दूसरे के ख़िलाफ़, दैट्स ओके, बोलने में मुझे कम प्रॉब्लम है, लेकिन जब गोलियां चलें और आम लोग सफ़र हों तो वो ज़्यादा दुख वाली बात है। I understand कि ये पब्लिक कंजम्पशन के लिए होता है, तो चलिए वो तो ये बात करेंगे ही वज़ीर आज़म पाकिस्तान। अब ओ आई सी के इजलास में इस पर भी बात हुई, जिस पे मुझे बड़ी हैरत हुई कि जो भारत के कुछ ऐसे लोग जो भारत से बाहर बैठे हुए, इधर प्रोफेसर हैं उधर प्रोफेसर हैं, जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के हक में नहीं है। अच्छा, मुझे नहीं समझ आती, वो ख़ुद को अपने आप को प्रोफेसर भी कहते हैं, इंटेलेक्चुअल भी कहते हैं, मगर वो किसी ऐसी खबर की तलाश में होते हैं कि किसी तरह प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, जैसे हमने इधर खालिस्तानियों का एक प्रोटेस्ट अभी दो रोज़ पहले देखा जिसमें उन्होंने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के पुतले को जूते मारने की कोशिश की। अच्छा, इसमें वो बड़े खुश होते हैं अकेडमिया जो एक्सट्रीम लेफ्ट का है और जो भारत से ही जिनका तल्लक है। देखिए प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो ये सोचे बगैर कि यहाँ पचास लोग आ जाएंगे, ऐसा कुछ कर लेंगे, आपका तो एक ट्वीट बन जाएगा, आप तो खुश हो जाएंगे, लेकिन उसका ग्राउंड पे क्या असर होगा, क्या क्या उससे फ़र्क पड़ेगा?
सिस्टम, हर सिस्टम के अंदर कुछ एडवांटेजेस होते हैं, कुछ डिसएडवांटेज।
जी
तो कनाडा की पॉलिटिकल सिनेरियो में आप अपनी राय दे सकते हैं और आप आके डेमोन्स्ट्रेशन कर सकते हैं, लेकिन इसकी सूरत हाल बहुत मुख्तलिफ है दूसरे मुल्कों में जहाँ पे के सिस्टम इस तरह का स्ट्रॉन्ग नहीं है।
ऑफ कोर्स जी, वो देखिए वो अपनी जगह पे है। मैं सिर्फ ये बात कर रहा हूँ कि कनाडा में जैसे ये वाक़या हो इस पे, अब इसी तरह कोई मतलब गालबन किसी सऊदी फॉरेन मिनिस्टर ने या किसी ने मुझे याद नहीं पड़ता, वो कोई ओआईसी के इजलास में कोई शायद कश्मीर पे कोई बात कर दी। अब वो ये है जी, किसी ने ये दिया जी कि प्राइम मिनिस्टर मोदी या मेरे नज़दीक prime minister Modi prime minister himself नहीं है, वो भारत है। जो भी होगा भारत का प्राइम मिनिस्टर, वो ठीक है ना, ठीक है ना।
जो भी हेड ऑफ द स्टेट होता है वो रिप्रेजेंट करता है अपनी कंट्री को।
अब वो मतलब अब जैसे हमारे ट्रूडो साहब हैं, ट्रूडो साहब सिर्फ प्राइम मिनिस्टर ही नहीं है, कनाडा के भी वो रिप्रेजेंटेटिव हैं। अब वो जो ब्लंडर करेंगे तो जाहिर है हमें भुगतना पड़ेगा।
जब वो मिस्टर ट्रूडो होंगे शायद पर्सनल कैपेसिटी में, then he is different, but when he is prime minister he is representing Canada.
ji हाँ ठीक है, वो अपनी जगह पे है। अब सारी जो सिचुएशन है वो ये है कि अब जी उन्होंने ओआईसी में कह दिया सऊदी अरब के फॉरेन मिनिस्टर ने जी बड़ी कमाल की बात हो गई। वो जाहिर है वहाँ पे अगर कुछ जिक्र होगा वो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ वो जो इस्लामिक उम्मा कोई है वहाँ पे होती रहती है बात, अगर सऊदी अरब नहीं करेगा तो कोई और बात कर देगा। तो लेकिन प्रैक्टिकली देखने वाली बात यह है कि सऊदी अरब पाकिस्तान का जो असल क्राइसिस है, फाइनेंशियल क्राइसिस है, उसमें वहाँ पे कितना पैसा लगा रहा है, 25 बिलियन डॉलर लगाने की बात की थी, दावा किया था पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने, लेकिन वो उसकी अभी तक सऊदी कंफर्मेशन नहीं आई, कुछ नहीं हुआ। तो असल बातें ये हैं। अब ये वो बोलचाल की जो बातें हैं या ये जो खाली खाली लिप सर्विस है, उसकी बुनियाद पर ना ये अकेडेमिया ये खबरें बनाते हैं, ट्वीट्स निकालते हैं, तो इनका ये हाल है। अच्छा, इसी तरह जैसे अगर तुर्की के सदर कर देते हैं तो क्या कश्मीर का जिक्र कर देते हैं यूएनजीए में, तो क्या को पहली बार कर रहे हैं? उस इससे पहले भी वो कर चुके हैं। भारत और तुर्की की ट्रेड और इश्यूज वो कोई बहुत फर्क नहीं पड़ा। ठीक है, थोड़ा सा भारत की तरफ से उनको कोल्ड शोल्डर दिया गया, जिसका नुकसान तुर्की को ही है, भारत को फ्रैंकली इनका कोई नुकसान नहीं है। देखिए इवन हम, मैं थोड़ी सी बात को मिलाऊंगा कनाडा और ये जो भारत का भी तनाज़ा बना हुआ है, इसमें भी अल्टीमेटली आप और हम देखेंगे कि कनाडा को ज़्यादा मसला होगा अगर ट्रेड हिट होती है, इसलिए कि भारत का ट्रेड का वॉल्यूम बहुत बड़ा है और पूरी दुनिया उनके साथ बहुत बड़े लेवल पे तजारत कर रही है, चाइना तक उनसे बहुत बड़े लेवल पे तजारत कर रहा है। तो इसी तरह अगर तुर्की के साथ भी मसला है, तुर्की की निस्बत भारत का साइज़ बहुत बड़ा है, पॉपुलेशन बहुत बड़ी है, इकॉनमी का साइज़ बहुत बड़ा है। तुर्की उस लेवल पे तो अफोर्ड नहीं करता, कनाडा भी उस लेवल पे अफोर्ड नहीं करता, कोई भी देश अपने इंटरेस्ट को ख़राब करना अफोर्ड नहीं करता। थोड़ी बहुत पॉलिटिकल बयानबाजी तो हो जाती है, कोई ना कोई आपको करनी पड़ती है। अब वो जाहिर है वो पॉलिटिकल बयानबाजी के चक्कर में भारत भी ये असेस करेगा कि भाई सऊदी अरब जिसे पंजाबी में कहते हैं ਕਿੱਥੋਂ बोल रहे हैं ਵੱਖੀ ਚੋਂ बोल रहे हैं या सिर्फ और सिर्फ वो सिर्फ ये कर रहे हैं कि चूंकि उनको कहना पड़ रहा है तो उनको कहना पड़ रहा है तो कोई कोई बात नहीं, हमारे दोस्त हैं बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर का हमारा दोनों तरफ आपस में तजारत है, अच्छी दोस्ती भी है तो इतना तो शायद उनको पब्लिक कंजम्पशन के लिए करना ही पड़ेगा। लेकिन उस पर फिर ये सारे के सारे ना तालियां बजाना जब शुरू होते हैं तो वो यूं लगता है कि जैसे ये कोई फुटबॉल का मैच है, किसी ने गोल कर दिया है और अब जनाब तालियां बजाएं। और इवन जैसे हमने क्रिकेट में देखा कि पाकिस्तान जब कभी जीत जाता है या जीता माजी में तो पाकिस्तान के जो भी होते थे लीडर या शायद आने आगे आने दिन आने वाले दिनों में जो भी होंगे, पाकिस्तान अगर जीतेगा वो यही कहेंगे ये इस्लाम की फ़तह है। यानी वो एक क्रिकेट से या एक बयान से ओआईसी में ये कोई मतलब ना तो भारत के मुंह पे तमाचा है, ना ये कोई इस्लाम की फ़तह है। तो जब मैं देखता हूँ कि इस लेवल के लोग जो ख़ुद को प्रोफेसर कहते हैं, कोई कनाडा में है, कोई अमेरिका में, कोई स्वीडन में, कोई मतलब ख़ुद भारत के अंदर बैठा हुआ, तो मैं कहता हूँ कि या ये इनके एनालिसिस का लेवल है कि ये इस तरह की छोटी छोटी बयानबाजियों पर ये अपने दिल को खुश कर रहे हैं। तो बस दुनिया में लगता है कि लाइकिंग और डिसलाइकिंग की बेस पर है, सिर्फ आम लोग ही अपने दिल को खुश नहीं कर रहे, बड़े बड़े नामवर जो अकेडेमिया के लोग होते हैं, दानिश्वर सो कॉल्ड होते हैं, नाम निहाद, वो भी इसी तरह चल रहे होते हैं। तो दुनिया में जो मेंटल बैंक्रप्सी है वो अनफॉर्चुनेटली अब बढ़ती चली जा रही है, मुझे तो यूँ लगता है।
चलिए आते हैं पाकिस्तान की तरफ वापस। इमरान खान को अडियाला जेल मुंतकिल किया गया, आप इस पर क्या तबसरा करेंगे?
देखिए, इमरान खान पाकिस्तान के बहरहाल प्राइम मिनिस्टर रहे हैं और उनको जिस तरह अटक जेल में रखा गया गुज़श्ता कुछ महीनों से, वो इश्यूज़ तो थे, अटक जेल इतनी नहीं थी अपग्रेड, लेकिन चूंकि इमरान खान पाकिस्तान की पावरफुल मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से टक्कर ले बैठे इस ख्याल में शायद उनका ख्याल था कि मैं बहुत पॉपुलर हूँ, नंबर एक। नंबर दो, उनका ये ख्याल था कि मिलिट्री के अंदर उनके पास बहुत सपोर्ट है, तो उन्होंने सोचा कि भाई क्या इशू है, मैं ज़रा अपने मसल दिखाता हूँ। तो अब मिलिट्री ने उनको बताया है कि भाई नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, आपका मुकाम ये है कि आप अटक जेल में रहेंगे जहाँ पे फैसिलिटीज़ भी नहीं है। उनको एक मैसेज दिया, उनकी पार्टी को मैसेज दिया। अब बहरहाल अल्टीमेटली ज़ाहिर है मुझे नहीं लगता था कि ये बहुत लंबे अरसे तक अटक जेल में रहेंगे। अगर इनको वाकई ज़्यादा अरसा जेल में रहना है तो अल्टीमेटली इनको अडियाला जेल भेजेंगे जहाँ पे कुछ सहूलियात ज़्यादा हैं। अडियाला जेल ऐसी जगह है जहाँ पे आसिफ जरदारी भी रह चुके हैं, जहाँ पे नवाज शरीफ भी रह चुके हैं। तो ये जितने हेड ऑफ the states Pakistan में रहे हैं उन सब का बदकिस्मती से मुकद्दर ये जेलें होता है। एक वजह तो बुनियादी तौर पर ये होती है कि ये ख़ुद मिलिट्री पाकिस्तान की मिलिट्री के ही एक तरह से डायरेक्ट या इनडायरेक्ट सपोर्टर रहे होते हैं। और जब वो उनके साथ ही थोड़ा सा जैसे पंजाबी में कहते हैं पंगा करते हैं या उनके साथ ही जब मैस करते हैं तो ये समझते हैं कि बहुत पॉपुलर होगा। नवाज़ शरीफ का भी यही मामला हुआ था। इमरान खान का भी यही मामला हुआ।
ये unfortunate political system of Pakistan है जिसके नतीजे में कोई भी बहुत सीजन्ड पॉलिटिशियन जो है उसको आराम से नहीं जाने दिया जाता।
जी। हाँ एक तो ये है, दूसरा ये है कि देखिए, फिर मैं ये नहीं कहता कि सारे जो पाकिस्तान के पॉलिटिशियन हैं उनको हम एक ही स्टिक के साथ मेज़र करेंगे। अब नवाज़ शरीफ का अपना कैलिबर था, उन्होंने भी ग्रो किया, वो भी मिलिट्री के ही थे। मिलिट्री, पाकिस्तान की मिलिट्री ने ही उनको ग्रो किया था। लेकिन वो चेंज हुए, इंटरनेशनली उन्होंने चीज़ों को समझा। आसिफ जरदारी हों या उनकी मरहुमा बेगम बेनज़ीर भुट्टो हों, वो भी अपने तौर पर कई मराहिल से गुजरे पॉलिटिक्स की। इमरान खान का भी पॉलिटिक्स का ये पहला मरहला है। इमरान खान की पर्सनैलिटी भी ऐसी है। अब दुनिया के हर मुल्क में पॉलिटिशियंस की जो पर्सनैलिटी होती है वो बहुत मैटर करती है।
ऑफ कोर्स
अब मतलब जैसे ट्रूडो साहब की पर्सनैलिटी है, बाइडन साहब की पर्सनैलिटी, कोई भी हो हेड ऑफ द स्टेट्स, तो एक तो पॉलिसीज़ होती हैं, स्टेट का अपना एक स्ट्रक्चर होता है, एक उसके साथ जो हेड ऑफ द स्टेट्स हैं या इंपॉर्टेंट जो लोग हैं तो उनकी पर्सनैलिटी से फ़र्क पड़ता है।
वो उनकी क्वालिटीज होती है ना, सेल्फ क्वालिटीज,
क्वालिटीज़, या मैं क्वालिटीज़ नहीं कहूँगा, मैं करेक्टरिस्टिक्स कहूँगा, जो उसमें जाए बगैर के वो क्वालिटेटिव क्वालिटेटिव लेवल पे अच्छी हैं या बुरी हैं, वो जाए बगैर उसका बहरहाल एक ना इम्पैक्ट होता है।
करेक्टरिस्टिक्स, यस।
तो इमरान खान अभी मेच्योर, मेरी ज़ाती राय में, I could be wrong, लेकिन मेरे पास उसके बहुत सारे आर्गूमेंट्स हैं कि बहुत मेच्योर या आ, बहुत अच्छी पॉलिटिक्स करने वाले नहीं है, लेकिन after all he happen to be the Prime Minister of Pakistan, ठीक है। तो वो अगर अकल करेंगे इमरान खान तो देश का भी उनको उनकी अकल की वजह से फ़ायदा होगा, उनको भी फ़ायदा होगा, उनकी ज़ात को भी फ़ायदा होगा। अगर वो अकल वाली बातें नहीं करेंगे तो देश को भी नुकसान होगा, पार्टी को भी नुकसान होगा और उनकी ज़ात को भी नुकसान होगा। तो अब हम देखते हैं कि इमरान खान को अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया है। इसके बाद इमरान खान कितनी देर जेल में रहते हैं, उन पे बहुत सारे मुकदमात बने हुए हैं, वो एक से निकलेंगे तो दूसरा मुकदमा उसका पीछा करेगा, तो एक लंबी कतार लगी हुई है मुकदमात की। और पाकिस्तान की आर्मी इस्टेब्लिशमेंट जिस तरह चाहती है उस तरह वो इमरान खान को डील करेंगे। और इसका दारोमदार ख़ुद इमरान खान पर भी है कि वो कुछ सीखना चाहते हैं या नहीं सीखना चाहते। तो बहरहाल मैं पाकिस्तान के हालात पे बातचीत को कंक्लूड करते हुए इतना ही कहूँगा कि पाकिस्तान के जो हालात हैं वो काफ़ी गंभीर हैं और अभी बहुत चैलेंजेस हैं पाकिस्तान को अपने मसाइल, अपने मेस से बाहर निकलने के लिए।
आज के तबसरों के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज का बिला तकल्लुफ़ शो tahirgora और मेरे साथ देखने का बहुत शुक्रिया। आप हमारे TAG TV के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को दबाकर आप पैट्रियन, PayPal या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए डोनेट कर सकते हैं। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.